आज हम बनाएंगे ये बहुत ही टेस्टी और एकदम यूनिक से फ्लेवर्स के साथ बनी हुई मुंह में घुल जाने वाली एक ऐसी डेजर्ट जिसे आप चाहिए तो केक बुलाइए या फिर मिठाई, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और बनाने में बिल्कुल आसान है। और इसका ये जो यूनिक से फ्लेवर्स हैं ना, ये आपको केक, मिठाई सब चीज़ों के फ्लेवर्स इकट्ठे देंगे, ये आपको बहुत पसंद आएगी। तो ज़रूर ट्राई करिएगा मेरी आज की इस mithai malai cake को। और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज की इस डेजर्ट को बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है 200 ग्राम जितना Paneer. और मैंने इसके लिए आज मार्केट का Paneer लिया है, डेयरी वाला या फिर पैकेट वाला कोई सा भी Paneer आप ले सकते हो, या फिर मार्केट की बजाय ना आप घर पर दूध को फाड़ कर भी उसका छेना बनाकर यूज़ कर सकते हो। अच्छा, करना क्या है कि अब ये जो Paneer है ना, इसे हम सबसे पहले कद्दूकस कर लेंगे। तो बारीक या फिर मीडियम साइज़ वाले कद्दूकस से इसे कद्दूकस करिएगा। मैं बारीक वाली साइड से कद्दूकस करती हूँ। तो इस कद्दूकस किए हुए Paneer को अब हम डालेंगे एक पैन में और इसी में बाकी के Ingredients ऐड कर देंगे। तो सबसे पहले इसमें डालेंगे 1 cup जितना Milk Powder. ये नॉर्मल रेगुलर Milk Powder है, दूध का पाउडर, किसी भी ब्रांड का आप यूज़ कर सकते हो, नहीं तो आप घर पर भी दूध से ही Milk Powder बना सकते हो। और उसकी रेसिपी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से चेक कर लीजिएगा। अच्छा, मैंने ये जो कप यूज़ किया है ये 250 एम एल का है और आप ना अपने घर का कोई भी कप या कटोरी सेट कर लीजिएगा और सारी मेजरमेंट्स उसी से ही करिएगा। तो 1 cup Milk Powder और साथ में इसका आधा क्वांटिटी यानी कि आधा कप हम डाल देंगे दूध और इसकी भी आधी क्वांटिटी यानी कि 1/4 cup इसमें जाएगी चीनी। बहुत सिंपल सी मेजरमेंट्स हैं। और इसमें अब थोड़े से फ्लेवर्स ऐड कर लेंगे। तो आधा छोटा चम्मच मैं इलायची पाउडर डाल रही हूँ और 7-8 धागे डाल देंगे केसर के। केसर optional है, आप चाहो तो स्किप कर सकते हो। और 1 बड़ा चम्मच इसमें डालेंगे Desi Ghee. Desi Ghee नहीं है तो आप दूध की Malai ले सकते हो, 1 से 2 बड़े चम्मच वो डाल दीजिएगा। तो बस इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छा, अभी आपको ये ड्राई लग रहा होगा, बट जैसे जैसे आप इसे मिक्स करते जाएंगे ना, ये मिक्सचर कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। तो बस हमारा ये मिक्सचर तैयार हो गया है। अब हम इसे पका लेंगे। तो जिसके लिए अब हम इसे मीडियम फ्लेम के ऊपर पकाएंगे। बस इसे पकाते हुए अब आप इसको लगातार चलाते रहिएगा और पैन के बॉटम तक चलाना है, साइड्स को भी इस तरह से स्क्रेप करते जाइएगा। अच्छा, अभी ये देखने में आपको मिक्सचर जो है ये थोड़ा सा पतला जैसा लग रहा होगा, बट जैसे जैसे आप इसे पकाते जाएंगे ना, पहले तो क्योंकि चीनी मेल्ट होगी और वो अपना पानी रिलीज़ करेगी तो ये मिक्सचर थोड़ा सा और पतला लगेगा आपको। बट जैसे जैसे आप इसे और पकाते जाओगे ना, ये मिक्सचर इकट्ठा होकर एक लंप की फॉर्म में एक साइड पर इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा। तो थोड़ी देर तक पकाने के बाद अभी आप देख रहे हो कि केसर ने कितना अच्छा सा कलर रिलीज़ कर दिया है अपना और बहुत ही अच्छी खुशबू भी आनी शुरू हो गई है और बबलिंग हॉट है ये मिक्सचर, बहुत यमी लग रहा है ये। तो थोड़ी और देर तक पकाएंगे इसे जब तक कि ये पैन को छोड़ना शुरू कर दे। तो थोड़ी और देर तक पकाने के बाद अभी आप देख रहे हो कि मिक्सचर ने पैन को तो छोड़ना शुरू कर दिया है। बस इसे 1 से 2 मिनट तक और पकाएंगे। अच्छा, इसे पकाते हुए ध्यान रखिएगा कि इसे हमें ज़्यादा पकाकर ड्राई नहीं कर लेना है। इसका ये जो मॉइस्चर है ना, ये इसी तरह से बनाकर रखना है।
तो सिर्फ एक मिनट तक ही और पकाया मैंने और अभी आप देख रहे हो कि मिक्सचर जो है ये कैसे एक लंप की फॉर्म में आना शुरू हो गया है, बंधना शुरू हो गया है। तो हमें इसे इतना पका लेना है और इसी के साथ तैयार हो गया है आज का हमारा ये इंस्टेंट वाला Kalakand. कितना यमी टेक्सचर है इसका, एकदम दानेदार परफेक्ट जो मार्केट में मिलता है ना Kalakand, उससे भी कहीं ज़्यादा टेस्टी है ये और मॉइस्ट भी है। तो बस अब गैस को बंद करके इस Kalakand को हमें सेट करने के लिए रखना है, जिसके लिए मैंने यहाँ पर ये एल्यूमिनियम की एक ट्रे ली है। आप कोई भी एल्यूमिनियम या स्टील की ट्रे या कोई भी प्लेट यूज़ कर सकते हो। इसे पहले Desi Ghee से थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे और इसके बाद अब हम इसमें अपना ये Kalakand डाल देंगे। और अब किसी स्पेचुला के साथ या फिर चम्मच की बैक साइड के साथ ना हम इसे इस तरह से हल्की हल्की सी शेप दे देंगे, इसे प्रेस कर लेंगे और एक लेवल में ले आएंगे। और इसके बाद अब हम फाइनली इसको गार्निश कर देंगे, जिसके लिए मैं लंबा पतला कटा हुआ पिस्ता यूज़ कर रही हूँ। तो पिस्ता डाल के भी एक बार स्पेचुला से हल्का हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि इसी के साथ चिपक जाए। और थोड़े से मैं डाल रही हूँ इसके ऊपर ये केसर के धागे। आप जैसे चाहो वैसे इसे गार्निश कर सकते हो। तो बस हमारा ये Kalakand तो हो गया है तैयार। अब हम इसे सेट होने के लिए रख देंगे। तो एक घंटे के लिए हम इसे फ्रिज में रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। अच्छा, वैसे तो ये जो Kalakand है इसे आप चाहो तो इसी तरह से भी सर्व कर सकते हो, ये बहुत टेस्टी बनता है। बट आज हम इसे एक ट्विस्ट के साथ बनाएंगे, जिसके लिए इस Kalakand यानी कि इस mithai malai cake के लिए अब हमें बनानी है Malai, मतलब कि रबड़ी। तो इसके लिए एक पैन में डालेंगे साढ़े सात सौ एम एल यानी कि तीन कप जितना दूध। कच्चा या फिर उबला हुआ कोई सा भी दूध ले सकते हो, कोशिश करके फुल फैट वाला दूध ले लीजिएगा। नहीं है तो जो भी आपके पास दूध आता है ना घर पर, आप वो यूज़ कर सकते हो। अच्छा, इस रबड़ी को ना थोड़ा सा क्रीमी बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ चार बड़े चम्मच जितना Milk Powder. और क्योंकि ये दूध मैंने अभी गैस पर रखा ही है, अभी ये गर्म होना भी नहीं शुरू हुआ है, तो इसीलिए मैंने डायरेक्ट पैन में ही Milk Powder डाल दिया है और ठंडे दूध में ही हम इसे मिक्स कर लेंगे। गर्म दूध में Milk Powder मत डालिएगा, लम्स बन सकते हैं, मिक्स करना मुश्किल हो जाएगा। आप इस तरह से पैन में ही डाल दो या फिर थोड़े से दूध को अलग निकाल कर उसमें पहले Milk Powder मिक्स कर लो और उसे वापस से पैन में डाल दीजिएगा। तो बस मैंने डायरेक्टली पैन में डाला, इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और साथ ही में अब हम इसी स्टेज के ऊपर इसमें चीनी भी ऐड कर देंगे। तो तीन बड़े चम्मच मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हो इसे। बहुत ज़्यादा चीनी इसमें अच्छी नहीं लगेगी क्योंकि Kalakand में भी मीठा है। और रबड़ी में भी मैं इलायची और केसर का ही फ्लेवर दे रही हूँ, तो आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाला और दस बारह धागे डाल देंगे केसर के। केसर डालना optional है, आप चाहो तो इसमें भी स्किप कर सकते हो या फिर अपना मनपसंद कोई और फ्लेवर दे सकते हो। तो इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और पहले इस दूध को ना हाई फ्लेम के ऊपर उबाल आने तक पका लेंगे। और दूध में उबाल आने के बाद अब फ्लेम को मीडियम हाई के ऊपर ही रखेंगे। अगर आपने भी फ्लेम को मीडियम हाई रखा है थोड़ा जल्दी पकाने के लिए, तो बस इस दूध को लगातार चलाते ज़रूर रहिएगा ताकि दूध पैन से बाहर ना निकल जाए। और कहीं पे भी लगे कि दूध पैन से बाहर निकलने लगा है तो फ्लेम को थोड़ा सा लो की तरफ कर लीजिए। बस इस तरह से हमें इसे पका लेना है और इसे पकाते हुए लगातार चलाते रहना है। पैन के बॉटम तक चलाइएगा और साइड्स पे भी जो Malai आती जाएगी ना उसे भी स्क्रेप करके वापस से ही पैन में डालते जाना है। और इस दूध को अब हमें तब तक पकाना है जब तक कि ये रिड्यूस होकर आधा रह जाएगा।
फ्लेम अगर आपने मीडियम हाई रखी है ना तो इसे रिड्यूस होने में 7-8 मिनट ही लगेंगे। तो बस तकरीबन 7-8 मिनट तक ही पकाया मैंने इसे और अभी आप देख रहे हो कि दूध जो है ये पहले से आधा रह गया है और कितना अच्छा एक क्रीमी सा टेक्सचर भी आना शुरू हो गया है इसमें। बहुत ज़्यादा थिक इस रबड़ी को हमें नहीं करना है, हल्की सी पतली ही रखेंगे इसे हम। और केसर का कलर भी कितना अच्छा आया है, बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है इसमें से। तो बस इसी के साथ हमारी ये झटपट से बन जाने वाली रबड़ी भी बनकर तैयार हो गई है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और पहले इस रबड़ी को किचन काउंटर पर ही रख देंगे ताकि ये ठंडी होकर रूम टेम्परेचर पर आ जाए और फिर इसके बाद इसे भी हम फ्रिज में रख देंगे ताकि ये भी अच्छे से ठंडी हो जाए। तो बस सारी तैयारी हो चुकी है और एक घंटे के बाद अब मैंने ये Kalakand फ्रिज से निकाल लिया है और आप देख रहे हो कि अब ये भी अच्छे से सेट हो गया है। तो सबसे पहले अब हम अपनी इस Kalakand को ना पीसेस में कट कर लेंगे। तो मेरे कट करने से ही आपको पता चल रहा होगा कितना ज़्यादा सॉफ्ट है ये, एकदम जूसी टेक्सचर है इसका। अच्छा, ये जो साइड का पोर्शन है ना इसे मैं निकाल रही हूँ, एक तो शेप थोड़ी ठीक आ जाएगी, ऊपर से ना एक्चुअली ये Kalakand मेरे हस्बैंड का फेवरेट है और वो मेरे सिर पे खड़े हैं, इसकी वेट कर रहे हैं कि कब उन्हें ये खाने को मिलेगा। तो ये छोटे वाले पीसेस मैं उनको दे रही हूँ। तो बस इस Kalakand को मैंने 4 स्लाइसेस में कट कर लिया है और अब आप इसका एक बार टेक्सचर चेक करो, कितना एकदम परफेक्ट टेक्सचर है, परफेक्ट दानेदार टेक्सचर है और एकदम मॉइस्ट और जूसी है ये। इतना सॉफ्ट है कि मुंह में जाते ही बस जैसे घुल जाएगा। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है और Kalakand तो पहले ही इतना टेस्टी है और आज की इस मिठाई को और भी ज़्यादा टेस्टी और एकदम अलग ही लेवल पर ले जाने के लिए ना अब हम क्या करेंगे कि ये जो रबड़ी हमने बना कर रखी थी ये भी अच्छे से अब ठंडी चिल्ड है, तो इस ठंडी ठंडी रबड़ी को अब हम डाल देंगे अपने इस Kalakand के ऊपर और काफ़ी सारी रबड़ी डाल देंगे। वाह, कितना अच्छा लग रहा है ना ये देखने में और आपके मुंह में भी पानी आ रहा है ना इसे देखते ही। और ये जो रबड़ी और Kalakand का कॉम्बिनेशन है ना, ये एक बहुत ही फेमस मिठाई है, जूली के नाम पर मिलती है जो। क्या आप में से किसी ने वो मिठाई ट्राई की है, मुझे ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में। तो ये बिल्कुल वैसी ही लगेगी, इनफैक्ट उससे भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो मैं इस रेसिपी को स्पेशली रिकमेंड करूँगी कि आप इसे ज़रूर ट्राई करिए और मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा। पिक्चर्स इन सारी रेसिपीज़ के आप मेरे इंस्टाग्राम पे शेयर कर सकते हो और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।